नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे पुरुषों के इरेक्टाइल डिसफंक्शन में इस्तेमाल होने वाले Himcolin जेल की। सही और पूरी जानकारी के लिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें। तो दोस्त, आज की इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट करता हूं कि यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी दबाएं और कमेंट करें, जिससे आपके कमेंट को सबसे पहले रिप्लाई दिया जाएगा, जिससे आप हमारे आने वाले नए वीडियो को मिस नहीं करेंगे। और हर रोज़ 8 पीएम पे हमारा वीडियो इसी चैनल पे अपलोड किया जाता है। तो आइए बात करते हैं Himcolin जेल के बारे में। दोस्त, Himcolin जेल एक हर्बल दवा है। ये जेल पेनिस यानी लिंग के त्वचा पे लगाने के लिए semi solid form, paste form में आता है। बात करेंगे कि इसमें कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट्स हमें देखने को मिलते हैं और ये किस तरह से काम करते हैं और इसके साइड इफ़ेक्ट क्या हैं। सबसे पहले बात करेंगे इसमें कौन-कौन से कॉन्स्टिट्यूएंट्स हमें देखने को मिलते हैं। इसमें हमें कई प्रकार के कॉन्स्टिट्यूएंट्स देखने को मिलते हैं, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे। लेकिन इस जेल के दो मुख्य घटक हैं, पहला है ज्योतिष्मती और दूसरा है लता कस्तूरी। अब ज्योतिष्मती का उपयोग स्तंभ दोष के इलाज के लिए किया जाता है। ये वेसोडाइलेटर के रूप में काम करता है, यानी कि लिंग में, लिंग के जो नस होते हैं, नसों में रक्त संचार को बढ़ाता है। जो पुरुष की लिंग जो सेंसिटिव नस होता है उसको ट्रिगर करता है और उसके इरेक्शन को बढ़ाता है। वहीं दूसरी तरफ लता कस्तूरी के बारे में समझते हैं। लता कस्तूरी का उपयोग यौन इच्छा बढ़ाने के लिए किया जाता है। इससे कम हुई यौन इच्छा को, काम इच्छा को बढ़ाने में सबसे ज़्यादा इस्तेमाल आता है। ये ऐंठन यानी कि कस्म को, अ, कस्म को रोकता है और कामोत्क्षेपक के रूप में काम करता है। अब समझते हैं कि ये जेल को हम किस तरह से लगाते हैं। इस जेल को लिंग के ऊपरी त्वचा पे यानी कि, अ, प्रोपुस का जो, अ, पार्ट होता है, प्रोपुस को पीछे खींचकर ग्लांस पेनिस के इर्द गिर्द लगाया जाता है। यदि प्रॉब्लम ज़्यादा है तो इसका इस्तेमाल रोज़ किया जाता है, यदि प्रॉब्लम कम है तो इसका इस्तेमाल कम किया जाता है। अब समझते हैं कि इसका इस्तेमाल कब किया जाता है। इस जेल का इस्तेमाल पुरुषों में होने वाले इरेक्टाइल डिसफंक्शन यानी कि स्तंभ दोष के उपचार में किया जाता है। यह दवा उन पुरुषों में काम आती है जिन लोगों में सेक्सुअल इंटरकोर्स के वक्त लिंग का इरेक्शन नहीं हो पाता है, लेकिन ज़्यादा देर तक टाइट नहीं रह पाता है। इस दवा में मांसपेशियों को आराम देने वाली गुण होती है और इसलिए वह इरेक्शन को बढ़ाने में काफ़ी कारगर है, काफ़ी मदद करता है।
अब इस हिमकोलिन जेल से रिलेटेड कुछ सावधानियों के बारे में समझते हैं। शारीरिक संबंध बनाने से 30 मिनट पहले इसे आप लगा सकते हैं। इसे 20 साल से 40 बरस के बीच के ही लोग इसका इस्तेमाल करें तो काफ़ी अच्छा है। लगाने के बाद इसे धोकर ही शारीरिक संबंध रखें। बात करते हैं इससे होने वाले साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो इस जेल के लगाने के बाद किसी भी साइड इफ़ेक्ट का ना होने का दावा करती है ये हिमालय कंपनी। लेकिन इस जेल को लगाने के बाद लिंग की त्वचा थोड़ी सी लाल दिखाई देती है और जलन का महसूस भी होता है, तो इससे आप परेशान नहीं हो। ज़्यादा जानकारी के लिए नीचे दिए गए नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं या कमेंट सेक्शन में अपना सजेशन दे सकते हैं।